ग्रे लिस्ट में तो आप ग्रे वाली तैयारी करोगे, आप बाहर है तो बाहर वाली तैयारी करोगे। पर ये जो आपको ये जो नो मैंस लैंड में डाला है ना इधर ना उधर, तो यहाँ आप फंस के रह गए।
हम्म।
तेरह कंट्रियाँ वहीं वोट करती है जहाँ यूएसए वोट करता
जो कंट्री भी ग्रे लिस्ट में या ब्लैक लिस्ट में जाती है, जब वो बाहर निकलती है तो उसको एकदम से तो मेरे ख्याल है नहीं छोड़ दिया जाता होगा, जाइए जी फिर से शुरू हो जाइए जो कर रहे हैं करते रहे।
नमस्कार दोस्तों, फाइनली FATF की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान बाहर तो आ गया, लेकिन फिर भी FATF उसके ऊपर में कुछ प्रतिबंध और वॉच रखने वाली है। लेकिन पाकिस्तान इस बात से इतना खुश हो गया है कि उसके यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा मतलब मिठाई विठाई की बातें चल रही है। लेकिन इसी बात को हमारे पीर साहब ने काफ़ी अच्छे तरीके से बताया कि FATF से निकलने के बाद में भी पाकिस्तान के ऊपर काफ़ी कुछ निर्भर करेगा कि वो बाहर कंटिन्यू रहे या फिर फिर से उसे ग्रे लिस्ट में डाला जा सकता है। तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखिए आगे।
पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से बाहर आ गया है, लेकिन साथ साथ ये भी कहा गया है FATF की तरफ से कि हम एक मॉनिटर मतलब करते रहेंगे वो पाकिस्तान को। ऐसा नहीं है कि बाहर चला गया तो बस छुट्टी हो गई, कुछ थोड़ी बहुत मेरे ख्याल है चेक वो फिर भी चेक एंड बैलेंस रखने के लिए कुछ ना कुछ चलता रहेगा। आ, क्या समझते हैं आप एज एन इंडियन, आपको लग रहा है कि सही फैसला हुआ है? वैसे एक्सपेक्ट तो कर रहे थे लोग काफी टाइम से कि ऐसा कुछ होने जा रहा है, तो क्या कहेंगे आप?
जी। देखिए आरज़ू जी, सबसे पहले शो पे बुलाने के लिए धन्यवाद और दिवाली की शुभकामनाएँ आपको भी। आपके पीछे लाइटें दिख रही है मुझे, आज लाइटें लास्ट टाइम से ज्यादा है और चमक भी रही है, अच्छी लग रही है आप लाइटों में। तो आरज़ू जी, अब अब FATF की बात करें, हाँ ये आपने सही बोला है कि FATF की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान बाहर गया, but with terms and conditions.
Thank you.
ऐसा नहीं है कि क्लीन चिट मिली है, टर्म्स एंड कंडीशंस मिली है।
हम्म।
I would say it is a kind of out but still not out, because there will be those terms and conditions. अगर उनको वायलेशन होगा they can put you back into the grey list.
hmm.
हुआ क्या है, कहते हैं ना, एक एक कहावत है हमारे यहाँ, सांप के मुंह में छुछुंदर ना उगलते बने ना निगलते बने, तो वो वाली परिस्थिति है।
हम्म।
मतलब ऐसे इंग्लिश में कहते हैं कैच 22 सिचुएशन। तो I don't know should Pakistan celebrate और should Pakistan not celebrate.
hmm.
Technically या तो आपको बिल्कुल बाहर निकाल लेते या तो बिल्कुल बोलते नहीं जी आप अभी ग्रे लिस्ट में हो, तो अगर ग्रे लिस्ट में तो आप ग्रे वाली तैयारी करोगे, आप बाहर है तो बाहर वाली तैयारी करोगे।
हम्म।
पर ये जो आपको ये जो नो मैंस लैंड में डाला है ना इधर ना उधर, तो यहाँ आप फंस के रह गए।
हम्म।
अब देखिए आरज़ू जी, होता क्या, देखिए अगर आप इसका प्रक्रिया समझे, मैंने आपको पहले भी बताया था कि ग्रे लिस्ट से निकलने का दारोमदार होता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका पे। करीब तेरह कंट्रियां वहीं वोट करती है जहां यूएसए वोट करता है। आपको ग्रे लिस्ट में लाने वाला भी अमेरिका, आपको ग्रे लिस्ट से अगर पूरे निकलोगे वो भी निकालने वाला अमेरिका। और सच बताऊं, ये मैं आपके शो पे हर चैनल पे अपने नेशनल टीवी पे कह चुका हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता आपने जमीन पे कितने काम किए कितने नहीं किए, कितने किए कितने अधूरे कितने पूरे। पहले उन्होंने लगा हाँ आपने जो बोला हमने किया, फिर उनकी टीम आई थी, अब अगर टीम आई है तो उनको बिल्कुल black and white zero and one का फैसला देना चाहिए यार, यस या नो।
हुँ।
हाँ निकाल दिया but there are conditions attached. तो वो मतलब ये कि लिवर उनके हाथ में, रिमोट कंट्रोल उनके हाथ में, जब वो दबा देंगे बोल देंगे सॉरी अब conditions are not met. So I will not call it as a permanent relief, I will call it as a temporary relief. अब आप टेम्पररी रिलीफ आपको सेवैया बांटनी चाहिए, फेनी बांटनी चाहिए या मिठाइयाँ बांटनी चाहिए, उसका फैसला आप करेंगे। मेरे हिसाब से पैसे फिलहाल बचा के रखने चाहिए, क्योंकि पता नहीं ना कि कब मतलब फिर हलवाई के भी पैसे देने पड़ जाए, कहते हैं यार बहुत पैसे हो गए, वो पैसे दे दो।
नहीं। हुँ, हुँ। सर हमारे यहाँ कहा इस पे हमारे यहाँ भी एक कहावत है, हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि पूरा हाथी निकल गया दुम रह गई। तो शायद वो दुम रह गई है और इसलिए कि उन्होंने कहा है कि जी अभी भी वो चेक एंड बैलेंस रखेंगे और मॉनिटर करेंगे, लेकिन आपको नहीं लगता सुमित जी के अ, इस किस्म का चेक एंड बैलेंस तो वो हर कंट्री पे रखते होंगे, इसका मतलब ये नहीं कि हम खुश नहीं हो सकते, हमें खुश होना चाहिए कि हमने सारे पॉइंट्स क्लियर कर लिए, बट स्टिल जो कंट्री भी ग्रे लिस्ट में या ब्लैक लिस्ट में जाती है, जब वो बाहर निकलती है तो उसको एकदम से तो मेरे ख्याल है नहीं छोड़ दिया जाता होगा, जाइए जी फिर से शुरू हो जाइए जो कर रहे हैं करते रहें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखिए आरज़ू जी, दो तरीके हैं इसको देखने के। पहला तरीका ये है कि एक डिसाइसिव वोट हुआ है क्या आपको ग्रे लिस्ट से बाहर निकालने की, उसकी अभी ओपन मीडिया में कहीं कंफर्मेशन है नहीं जितना मैंने देखा है, क्योंकि एक दो घंटे पहले ये न्यूज़ आई तो उसका भी हो सकता है आने वाले एक दो दिन में उसको हम और कंफर्म करें किसकी वोटिंग कहाँ है, कितनी है, क्या है, वो हमें पता लगेगा। बट यूजुअली जहाँ तक मैंने देखा जो ग्रे लिस्ट से बाहर है तो बाहर है, उसको फिर वो टर्म्स एंड कंडीशंस वाली चीज़ नहीं होती है, आप बाहर हो तो बाहर हो। अब आप इंडियन पर्सपेक्टिव से देखिए, देखिए आरजू जी हम पहले भी बात कर चुके हैं, अगर आप देखें दुनिया भर में इदारे जो है इंटरनेशनल इदारे हैं डिफंक हो गए हैं, ये यूजलेस से हो गए। अब आप यूनाइटेड नेशंस की बात करें, यूनाइटेड नेशंस ने कौन सी जंग रोक ली? डब्ल्यू एच ओ क्या कोविड रोक पाया? By the way Wuhan health organisation, अब पता नहीं कुछ लोग उसे अब भी वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन जो उसका पुराना नाम उसके बाद जानते हैं। अब ये मीर था आपका टेक्निकल होल्ड फिर चाइना ने लगा दिया, राइट, आजकल की बात है। तो ये जो ये जो इंटरनेशनली जो गेम्स प्ले की जा रही है, ये जो ऑटोक्रेटिक पावर्स अपनी चला रहे हैं, FATF की एक रेपुटेशन थी आज तक, एक धारणा थी, एक रुतबा था। देखिए आपको FATF में रह के भी कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता था, दो चीजें होनी थी, आप ग्रे लिस्ट, आप ब्लैक लिस्ट में जा नहीं सकते जब तक आपको चाइना, टर्की और मलेशिया आपको ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट में जाने नहीं देगा। ग्रे लिस्ट में लाने के लिए और निकलने के लिए आपको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की मदद चाहिए थी, है और रहेगी, और शायद अब उन्होंने क्या किया, कितनी मदद की, जब वो पैटर्न सामने आएगा हम मैं बता पाऊंगा। अभी तो वो उस पर क्लैरिटी कहीं है नहीं ओपन फोरम में, ठीक है आरजू जी। ग्रे लिस्ट में रह के आपको दो चीजें होती थी, एक तो आपकी लोन्स का कॉस्ट बढ़ जाता था और आपको आईएमएफ को ज्यादा हिसाब किताब देना पड़ता, चिट्ठी पत्री ज्यादा बढ़ जाती थी। माइनस that, क्या आपके यहाँ टेरर कैंप बंद हुए? नहीं हुए। क्या आपके यहाँ लॉन्च पैड बंद हुए? नहीं हुए। क्या सारे टेररिस्ट पकड़े गए? नहीं पकड़े गए। क्या ये, क्या सलाउद्दीन की सिक्योरिटी हट गई? नहीं हट गई। हाफिज सईद की सिक्योरिटी हट गई? नहीं हट गई। सब बैट टीम्स बंद हो गई, अफीम की तस्करी रुक गई, दाऊद डी कंपनी का धंधा बंद हो गया? नहीं हो गया। क्या ओपियम का कॉरिडोर अफगानिस्तान पाकिस्तान से नहीं जाता? बिल्कुल जाता है।
देखिए ये जितने भी काम थे, आपके ड्रोन्स से हथियार भेजना, ड्रोन से आपको ड्रग्स भेजना, जो ड्रग्स का पूरा कार्टेल, पूरा माफिया अफगानिस्तान पाकिस्तान रूट से चलता है, आपके खैबर पख्तूनख्वा से होते हुए, क्या वो बंद हो गया? दो गांव बड़े फेमस है जिनके थ्रू सारी तस्करी होती है, आपको भी नाम पता, मुझे भी पता है। कहने की बात ये है, ग्राउंड पे ऐसी कौन सी पांच चीजें अगर आप मुझे गिना दें जो pakistan ने की है जिससे ये पता लगे हाँ जी आपने टेरर फंडिंग, टेररिज्म को रोका है, ऐसी कोई भी चीज ग्राउंड पे नहीं दिखाई दे रही। अब ये जो FATF वगैरह था, जो इसकी इज्जत रही थी, जो इसकी धाक बनी थी दुनिया में, वो भी मुझे खत्म होती नजर आ रही है। ये भी एक डिफंक्ट सी ऑर्गेनाइजेशन बन रही है। बाकी जहाँ तक भारत की बात है आरजू जी, मैं डायरेक्ट बोलता हूँ, मतलब I am not trying to be politically correct. देखिए, our ammunition was always dry, our ammunition will be dry, our ammunition was dry, our ammunition is dry, our ammunition will be dry in the future. FATF से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता आपका क्या हो रहा था। देखिए, आपको चाइना अगर पैसे देगा तब भी देगा, अगर सऊदियों ने पैसे दिए उन्होंने क्या फर्क पड़ता आप FATF की ग्रे लिस्ट में नहीं हो। तो ये चीजें एक, हाँ, एक एडवांटेज आपको जरूर है इसमें, जो इंडिया के पर्सपेक्टिव से कह रहा हूँ, इंडिया ने अभी रुपी ट्रेडिंग अलाउ कर दी है, रुपी ट्रेडिंग विद मतलब वॉस्ट्रो अकाउंट खोल के रुपी ट्रेडिंग कर सकते हो, पर उसमें भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। बट उसमें कंडीशन थी अगर आप ग्रे लिस्ट में हो या ब्लैक लिस्ट में हो तो आपके साथ वो ट्रेडिंग, रुपी ट्रेडिंग नहीं हो सकती। एक एडवांटेज मुझे यहाँ दिख रही, अगर कल को चाहे और कुछ अप्रूवल अप्रूवल आए तो शायद pakistan के साथ रुपी ट्रेडिंग अब कोई कर सकता है, अगर इंडियन गवर्नमेंट का अप्रूवल या कुछ होगा वैसे। बट पहले जो एक टेक्निकल लिमिटेशन थी, अगर आप ग्रे लिस्ट में तो ये हो नहीं सकता, ये लिमिटेशन मुझे जाती नजर आ रही है। बाकी सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से बोले को, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए, आप FATF Gray list में थे।